संस्कृताय नमः। मैं RABILAL HANSDA अपना RABILAL HANSDA यूट्यूब चैनल में आप सबका हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत करता हूँ। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि संस्कृत के श्लोकों का हिंदी अनुवाद कैसे किया जाता है, क्योंकि मेरे इस परिवार के एक संस्कृत प्रेमी ने लिख के भेजा था कि भैया आप लाइव प्रूफ हमें दिखाइए कि संस्कृत के श्लोकों का हिंदी अनुवाद सरल तरीके से कैसे करें। तो चलिए अब चलते हैं संस्कृत के श्लोकों का हिंदी अनुवाद की ओर।
चलिए पहला श्लोक देखते हैं। श्लोक है विद्या ददाति विनयं विनयात् याति पात्रतां पात्रत्वात् धनम् आप्नोति धनात् धर्मः ततः सुखम् धनात् धर्मः ततः सुखम्। पदच्छेद अर्थात इन पदों का अलग अलग लिखना। विद्या ददाति विनयम विनयात् याति पात्रताम पात्रत्वात् धनम आपनोति धनात् धर्मः ततः सुखम। पदार्थ अर्थात इन पदों का अर्थ। संस्कृत में शब्दों का प्रयोग न होकर पदों का प्रयोग होती है। संस्कृत में लिखा गया है अपदम न प्रयुञ्जीत, अर्थात बिना पद का प्रयोग नहीं होती है। पद को परिभाषित करते हुए आचार्य पाणिनि ने एक सूत्र लिखा है सुप तिङंतम पदम, अर्थात सुप प्रत्ययांत और तिंग प्रत्ययांत के शब्द स्वरूप को पद कहते हैं। अर्थात विद्या बराबर विद्या ददाति यानी देती है, विनयम विनय, विनयात विनय से, याति अर्थात आती है, पात्रताम अर्थात योग्यता, पात्रत्वात् अर्थात पात्रता से या योग्यता से, धनम अर्थात धन, आपनोति अर्थात मिलती है, धनात् अर्थात धन से, धर्म अर्थात धर्म, ततः उसके बाद, सुखम अर्थात सुख। अनुवाद इन पदों का सही तरीके से क्रमबद्ध तरीके से लिखना ही अनुवाद है। विद्या विनय देती है, विनय से योग्यता आती है, योग्यता से धन की प्राप्ति होती है, धन से धर्म करनी होती है अर्थात कर्म करनी होती है और उसके बाद सुख की प्राप्ति होती है। चलिए इस पद्य में इतना ही, अगला श्लोक को देखते हैं। दूसरा श्लोक इस प्रकार है। मातृवत् परदारेषु प्रद्रव्येषु लोष्टवत् आत्मवत् सर्वभूतेषु यः पश्यति सः पंडितः।
पदच्छेद मातृवत् परदारेषु परद्रव्येषु लोष्टवत् आत्मवत् सर्वभूतेषु यः पश्यति सः पंडितः। अर्थात इन्हीं पदों को टुकड़ा टुकड़ा करके यानी लिखना है, छेद विच्छेद करके। पदार्थ, इनके अर्थ, मातृवत माता की तरह यानी समान, परदारेषु दूसरों की स्त्रियों में, परद्रव्येषु दूसरों के धन में, लोष्टवत अर्थात मिट्टी के ढेले के समान, आत्मवत अपने समान, सर्वभूतेषु सभी जीवों में, यह अर्थात जो यानी मनुष्य, पश्यति अर्थात देखता है, सः अर्थात वह, पंडितः अर्थात विद्वान। अनुवाद यानी इनके क्रमबद्ध तरीके से अर्थ। अनुवाद, दूसरों की स्त्रियों में माता के समान, दूसरों के धन में मिट्टी के ढेले के समान, सभी जीवों में अपने समान जो देखता है वही पंडित अर्थात विद्वान है। यही अनुवाद इस श्लोक का हुआ। चलिए अब चलते हैं अगला श्लोक की ओर। तीसरा श्लोक हमारे समक्ष उपस्थित है। यह श्लोक बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो श्रीमद् भगवद गीता के द्वितीय अध्याय के उन्नीसवें पद श्लोक है। इसमें भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को युद्ध भूमि में उपदेश देते हुए कहते हैं कि य एनं वेत्ति हन्तारं यश्चैनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतो नायं हन्ति न हन्यते, नायं हन्ति न हन्यते। पदच्छेद, य एनं वेत्ति हन्तारं यः च एनं मन्यते हतम् उभौ तौ न विजानीतो न अयं हन्ति न हन्यते। पदार्थ, यह अर्थात जो, एनम अर्थात इस जीवात्मा को, व्यक्ति अर्थात जानता है, हंतारम अर्थात मारने वाला, यह अर्थात जो, च अर्थात और, एनम इसको, मन्यते मानता है, हतम अर्थात मारा हुआ, उभौ अर्थात दोनों, तौ वे अर्थात दोनों, न अर्थात नहीं, विजानी तो बराबर जानते हैं, न जानते, न अर्थात नहीं, अयम अर्थात यह, हंति मारता है, न बराबर नहीं, हन्यते अर्थात मार, मारा जाता है। अनुवाद, जो इस जीवात्मा को मारने वाला जानता है, तथा जो इन्हें मरा हुआ मानता है, वे दोनों ही नहीं जानते, क्योंकि यह न मरता है और न मारा जाता है। यही इस श्लोक का अर्थ हुआ। प्यारे सहपाठियों, आज के इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। नमः संस्कृताय, जयतु संस्कृतम, जयतु भारत।